नमस्कार, आप देख रहे हैं NATION NEWS10 और मैं हूं आपके साथ ऋचा। चलिए शुरुआत करते हैं खास खबरों के साथ बुलेटिन की। SAHARANPUR थाना मिर्जापुर पुलिस को मिली बड़ी सफलता। थाना मिर्जापुर के शाकुंभरी सिद्धपीठ में चेकिंग के दौरान एक दुकानदार द्वारा नकली नोट बाजार में चलाने की सूचना के बाद पुलिस ने तलाशी करते हुए सोमपाल, रविंद्र और रविंद्र की पत्नी किरण की किरण को नकली नोटों के साथ गिरफ्तार किया। एसपी देहात सागर जैन ने प्रेस वार्ता के दौरान बताया कि पकड़े गए लोग शाकुंभरी देवी सिद्धपीठ बाजार में नकली नोट चलाने की कोशिश कर रहे थे। तीनों को तीनों की गिरफ्तारी के बाद पुलिस द्वारा पूछताछ में बताया कि हम लोग घर पर ही प्रिंटर से नकली नोट छापने के बाद बाजारों में नकली नोटों की तस्करी किया करते थे। जांच पड़ताल से पता चला सोमपाल नामक अभियुक्त पहले भी दो बार नकली नोटों के मामले में जेल जा चुका है। पुलिस ने इनके पास से बुलेरो गाड़ी, प्रिंटर सहित लगभग बयालीस हजार रुपए के नकली नोट बरामद किए हैं।
जी सर, क्या कुछ खुलासा किया है नकली नोटों के आज?
अ, कल अ, शाकुंभरी देवी मंदिर पे भूरा देव मंदिर के आसपास जब चेकिंग की जा रही थी तो एक नकली नोट एक दुकानदार के पास पे चलाया गया, जिसने उसको जब देखा कि ये नोट नकली है तो वहाँ पर स्थानीय जो पुलिस जो चेक कर रही थी उनको सूचना दी गई। इसकी जो जानकारी की गई तो वाकई इसमें सिक्योरिटी फीचर्स कुछ भी नहीं थे। इन तीनों की जब जमा तलाशी ली गई तो एक अभियुक्त है सोमपाल, इसके पास से बत्तीस हज़ार के नकली करेंसी मिली। रविंद्र एक अभियुक्त है, उसके पास से पच्चीस हज़ार की, और इसी तरह एक अभियुक्ता है किरण, उसके पास से पच्चीस हज़ार की नकली करेंसी हमें बरामद हुई है। तो इसके पश्चात थाना मिर्ज़ापुर पर नकली नोटों के संबंध में एक मुकदमा पंजीकृत किया गया और इन्हीं की निशानदेही पर एक प्रिंटर, एचपी का प्रिंटर बरामद किया गया, जिससे ये लोग स्कैन कर कर बॉन्ड पेपर पर, थिक पेपर पर करेंसी को छापते थे और धीरे-धीरे मार्केट में चलाने की कोशिश करते थे। अब तक इन्होंने जैसे पूछताछ में बताया कि कुछ नोट्स, पाँच दस नोट इन्होंने मार्केट में चलाए हैं अंधेरे के समय।